हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सभी। आज भाई आप जो चैप्टर स्टार्ट किया हुआ है कैलकुलस का successive differentiation, उसका नेक्स्ट पार्ट करने वाले हैं। और आज का जो अपना टॉपिक है भाई वो है to find the nth derivative of sine A x plus B. तो इसका nth derivative कैसे करते हैं, तो सबसे पहले भाई आप y लिखते हैं, y is equal to sine A x plus B. उसके अलावा मैं आप लोगों को बता दूं भाई, जो क्लासेस का शेड्यूल है डेली का डेली, वो आप लोगों को Instagram आईडी पे मिल जाएगा। तो Instagram आईडी का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, या Instagram में सर्च कर लेना भाई Creative Study Ak, ठीक है, without space Creative Study Ak, ठीक है। जैसे ही सर्च करोगे आपके सामने जो Instagram की आईडी है वो आ जाएगी, उसको फॉलो कर लेना। और जो डेली की क्लासेस का शेड्यूल है आप लोगों को वहाँ पर प्रोवाइड कर दिया जाता है। उसके अलावा जो आप लोगों के पीडीएफ नोट्स है भाई, वो मैं Telegram ग्रुप है अपना, ठीक है, उसका लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहाँ से ज्वाइन कर लो, या Telegram ओपन करना और जो सर्च टैब होता है उसके अंदर लिखना P C M by A K, ये सारे स्मॉल लेटर्स लिखना और उसके बाद इनके बीच में कोई स्पेस नहीं देना, यानी कि ये एज it is लिखने। उसके बाद आप लोगों के सामने Instagram आईडी का जो भी आप लोगों का ग्रुप है वो आ जाएगा, तो वहाँ पर आप लोगों को सारे नोट्स प्रोवाइड कर दिए जाते हैं, ठीक है। उसके अलावा वीडियो को शेयर कर दिया करो भाई जितने भी आप लोगों के पास ग्रुप है उनके अंदर, और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो सबसे पहले क्या किया भाई, y लिख दिया, y is equal to sine A x plus B. अब आप लोगों को पता है जब मैं साइन x का डिफ्रेंशिएशन करता हूँ तो मेरे पास आता है भाई cos x, ठीक है। साइन x का डिफ्रेंशिएशन करते हैं cos x, जब एंगल का करते हैं तो भाई x का करेंगे तो d x by d x, ये जनरली क्या हो जाता है वन, तो इसको आप लिख देते हैं cos x, ठीक है। तो यहाँ पर आ जाओ, जब मैं इसका फर्स्ट डिफ्रेंशिएशन करूंगा, क्या करूंगा, फर्स्ट डिफ्रेंशिएशन, तो साइन का differentiation cos A x plus B, और जब ए एक्स प्लस बी का करेंगे तो यहाँ पर क्या आ जाएगा भाई, यहाँ पर ए आ जाएगा, ठीक है। अब आप लोगों को पता है एक प्रॉपर्टी होती है साइन 90 प्लस थीटा, मेरे पास क्या होता है कोस थीटा, ठीक है। साइन 90 प्लस थीटा क्या होता है मेरे पास, कोस थीटा। तो अब ये मेरे पास क्या है कोस थीटा, इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, ए को तो एज it is लिख दिया, अगर मैं क्या लिख दूं साइन 90 प्लस थीटा, तो sine pi by two plus ये पूरा थीटा का काम करेगा तो ए एक्स प्लस बी, मैं इसको इस तरह से भी लिख सकता हूँ। जस्ट मैंने क्या किया है, प्रॉपर्टी यूज़ की है। मैं कोस थीटा को क्या लिख सकता हूँ, ये पूरा किसकी तरह काम करेगा, ये कोस हो गया और ये जो पूरा है ना ये क्या करेगा, थीटा की तरह काम करेगा। तो मैं क्या लिख सकता हूँ, cos theta is equal to sine ninety plus theta, और ए को मैंने एज it is लिख दिया, ठीक है। फिर से भाई इसका सेकंड टाइम डेरिवेटिव करो, जब मैं इसका सेकंड टाइम डेरिवेटिव करूंगा वो आएगा मेरे पास, इसका करना है ना a as it is, sine का करेंगे कोस, pi by two plus a x plus b. उसके बाद एंगल का करेंगे तो ये कांस्टेंट ये कांस्टेंट जीरो, ए एक्स का करेंगे तो मेरे पास क्या आ जाएगा ए, तो ए ए क्या हो जाएगा ए स्क्वायर। फिर से देखो भाई वो प्रॉपर्टी यूज करेंगे, ये मेरे पास कोस थीटा है और कोस थीटा को मैं क्या लिख सकता हूँ, साइन 90 प्लस थीटा, ठीक है। तो मैंने इसको लिख दिया a square sine pi by two, वो एक पाई बाई टू और आ गया, तो मैं इसको लिख सकता हूँ two pi by two plus a x plus b, यानी कि pi by two plus pi by two, two pi by two, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट अपने पास आता है भाई इसका थर्ड टाइम डेरिवेटिव करो। जब मैं इसका थर्ड टाइम डेरिवेटिव करूंगा तो मेरे पास देखो y third time derivative a square as it is, sine का डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो मेरे पास cos two pi by two plus a x plus b, ठीक है। उसके बाद जब आप एंगल का डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो देखो ये कांस्टेंट ये कांस्टेंट, ए एक्स का क्या आ जाएगा ए, तो बेस सेम पावर क्या हो जाएगी ऐड, तो यहाँ पर लिख देते हैं ए क्यूब। उसके बाद फिर से उस प्रॉपर्टी का यूज करेंगे कि मैं कोस थीटा को क्या लिख सकता हूँ, ए क्यूब बाहर, कोस थीटा को लिख सकता हूँ sine pi by two plus two pi by two, ठीक है। देखो pi by two plus theta होता है ना, तो इसको ऐड कर लो, pi by two plus two pi by two, तो कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा थ्री पाई बाई टू, कितना हो जाएगा थ्री पाई बाई टू। तो मैं इसको डायरेक्ट लिख रहा हूँ यहाँ पर three pi by two, three pi by two plus a x plus b. फिर से क्या करो, एक बार और डेरिवेटिव करो इसका। जब मैं इसका फोर्थ टाइम डेरिवेटिव करूंगा तो मेरे पास आएगा ए का cube as it is, sine का करेंगे तो कोस, बोलो भाई क्या आएगा three pi by two plus a x plus b, ठीक है। एंगल का करेंगे तो यहाँ पर क्या आ जाएगा a, base same power add, तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ ए की पावर फोर, ठीक है। यहाँ पर ए की पावर फोर, कोस थीटा को क्या लिख सकते हैं, कोस थीटा को लिख सकते हैं sine pi by two plus theta, तो sine four pi by two plus a x plus b, ठीक है। ये भाई टू पाई मैंने क्यों लिखा है, ये जनरली आपने किया था pi by two plus pi by two, ये मैंने थ्री पाई बाई टू क्यों लिखा है, two pi by two plus pi by two, और ये मैंने भाई फोर पाई बाई क्यों लिखा है, three pi by two plus pi by two, ठीक है। टू एलसीएम लेते हैं, ऊपर three pi by three pi plus pi यानी कि फोर पाई, तो मैंने लिख दिया फोर पाई बाई टू। उसके बाद देखो भाई अब अपने को एनथ डेरिवेटिव लिखना है, तो चलो एनथ डेरिवेटिव लिखते हैं।
तो अब आप चले जाते हैं कहाँ पर, nth derivative के ऊपर। तो nth derivative जनरली यहाँ से क्या आएगा भाई, यहाँ से देखो, जब मैंने फर्स्ट टाइम डेरिवेटिव किया था तो a की पावर वन आई थी, जब मैंने सेकंड टाइम डेरिवेटिव किया था तो a की पावर टू आई थी, जब मैंने थर्ड टाइम डेरिवेटिव किया था a की पावर थ्री आई थी, जब मैंने फोर्थ टाइम डेरिवेटिव किया तो a की पावर फोर आएगी, और जब मैंने जब मैं nth time derivative करूंगा तो a की पावर क्या आएगी भाई, a की पावर n आएगी, ठीक है। उसके बाद सब में साइन चल रहा है तो साइन लिख दिया। उसके बाद ये वाली टर्म देखो, जब मैंने फर्स्ट टाइम डेरिवेटिव किया था ये आया था पाई बाई टू, जब मैंने सेकंड टाइम डेरिवेटिव किया था ये आया था टू पाई बाई टू, जब मैंने थर्ड टाइम डेरिवेटिव किया तो क्या आया भाई थ्री पाई बाई टू, जब मैंने फोर्थ टाइम डेरिवेटिव किया ये आया फोर पाई बाई टू, जब मैं nth time derivative करूंगा ये आएगा एन पाई बाई टू, और ये वाली टर्म देखो सब में कॉमन चल रही है एक्स प्लस बी, तो यहाँ पर लिख दिया ए एक्स प्लस बी। तो ये मेरे पास क्या आ गया भाई, nth derivative आ गया। In case of when y is equal to sin a x plus b, then the nth derivative is y n is equal to a की power n sin n pi by two plus a x plus b। ये मेरे पास क्या आ गया भाई, nth derivative आ गया जब मेरे पास y is equal to sin a x plus b की फॉर्म में है। उसके बाद नेक्स्ट है भाई अपने पास, लिख लो इसको, मैं रफ कर रहा हूँ। अब अपने पास भाई जो नेक्स्ट डेरिवेटिव है nth derivative find out करना है। अब अपने को जो next nth derivative find out करना है वो करना है cos a x plus b के लिए, ठीक है, cos a x plus b के लिए। तो सबसे पहले भाई आप लोगों को cos x का डिफरेंशिएशन पता होना चाहिए। तो cos x का डिफरेंशिएशन क्या होता है, d बाई डी एक्स, और अपने को क्या करना है, cos x का डिफरेंशिएशन क्या होता है, माइनस का sin x, ठीक है, क्या होता है, माइनस का sin x। तो यहाँ पर आओ भाई, सबसे पहले आप y लिखते हैं, y is equal to cos a x plus b, ठीक है। उसके बाद इसका फर्स्ट डेरिवेटिव फाइंड आउट करो, तो फर्स्ट डेरिवेटिव क्या आएगा, cos का डिफरेंशिएशन क्या होता है, माइनस का sin x, तो एंगल क्या है यहाँ पर, यहाँ पर है a x plus b। उसके बाद जब आप एंगल का डिफरेंशिएशन करेंगे तो अपने पास क्या आएगा, यहाँ पर आ जाएगा भाई a, ठीक है। एक्स ए का करेंगे तो a और b का करेंगे तो मेरे पास क्या आ जाएगा, जीरो आ जाएगा। अब यहाँ पर एक प्रॉपर्टी का यूज होगा, अब वो प्रॉपर्टी क्या है वो देख लो। अगर मेरे पास cos pi by two plus theta दे रखा है, क्या दे रखा है, cos pi by two plus theta, तो मैं इसको लिख सकता हूँ भाई माइनस का साइन थीटा, या इसको ऐसे भी बोला जा सकता है माइनस का साइन थीटा किसके बराबर होता है, cos pi by two plus theta. तो यहाँ पर देखो माइनस का साइन थीटा, इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, cos pi by two plus theta. तो यहाँ से देखो ए बार है, इसको मैंने बार पहले लिख लिया, उसके बाद इसको क्या लिख सकता हूँ, cos pi by two plus theta, theta का काम क्या कर रहा है, ए एक्स प्लस बी, ठीक है, ए एक्स प्लस बी। उसके बाद क्या करो, सेकेंड डेरिवेटिव फाइंड आउट करो। जब मैं इसका सेकेंड डेरिवेटिव फाइंड आउट करूंगा तो a as it is, cos का डिफरेंशिएशन क्या आएगा, माइनस का साइन एक्स, माइनस का साइन एक्स, यानी कि pi by two plus a x plus b. उसके बाद जब आप एंगल का डिफरेंशिएशन करेंगे तो पाई बाई टू कॉन्स्टेंट है जीरो, बी क्या है कॉन्स्टेंट जीरो, तो ए एक्स का क्या आ जाएगा ए। अब देखो ए और ए बेस सेम, पावर क्या हो जाएगी ऐड, तो मैं इसको लिख सकता हूँ ए का स्क्वायर, ये मैंने यहाँ से क्या कर दिया, रफ कर दिया। अब आप प्रॉपर्टी यूज करेंगे वही माइनस साइन थीटा को क्या लिख सकते हैं, ये वाला माइनस का साइन और साइन थीटा क्या लिख सकते हैं, a square cos pi by two, यानी कि पाई बाई टू पहले से है, pi by two plus pi by two यानी कि two pi by two plus a x plus b, ठीक है। ये मेरे पास क्या आ गया, second derivative. Then we have to find out third derivative. अब थर्ड डेरिवेटिव क्या होगा, a square as it is, उसके बाद जब आप कोस का करेंगे तो ये आएगा माइनस का साइन, माइनस का sine two pi by two plus a x plus b. उसके बाद जब आप एंगल का करेंगे तो यहाँ पर क्या आ जाएगा ए, तो ये देखो बेस सेम, पावर क्या हो जाएगी एट, यहाँ पर क्यूब लिख देते हैं। अब इसको माइनस का साइन थीटा क्या लिख सकते हैं आप लोग, माइनस का साइन थीटा लिखा जा सकता है cos two pi by two plus pi by two, generally क्या लिखते हैं pi by two plus theta, theta क्या है two pi by a x plus b. तो देखो टू टू ये कितना हो जाएगा थ्री पाई बाई टू, कितना हो जाएगा थ्री पाई बाई टू, ठीक है। सिमिलरली फोर्थ, जब आप फोर्थ डेरिवेटिव फाइंड आउट करेंगे तो वो क्या होगा भाई, वो होगा a cube as it is, जब आप कोस का करेंगे तो ये आ जाएगा माइनस का three pi by two plus a x plus b. उसके बाद इसका एंगल का करेंगे तो यहाँ पर क्या आ जाएगा ए, तो बेस सेम, पावर क्या हो जाएगी ऐड, तो यहाँ पर लिख देते हैं ए की पावर फोर। फिर से वही प्रॉपर्टी यूज करते हैं, sine pi by two plus theta, oh sorry sine minus का sine theta is equal to cos pi by two plus theta, तो ए की power four as it is, cos four pi by two plus a x plus b, ठीक है। अब आप एनथ पे चलते हैं, कहाँ चलते हैं एनथ पे।
तो इसका nth derivative क्या होगा भाई, तो देखो जब मैंने इसका फर्स्ट टाइम डेरिवेटिव किया तो a की पावर वन, जब मैंने इसका सेकंड टाइम डेरिवेटिव किया a की पावर टू, जब मैंने इसका थर्ड टाइम डेरिवेटिव किया a की पावर थ्री, जब मैंने इसका फोर्थ टाइम डेरिवेटिव किया a की पावर फोर, जब मैं इसका nth time derivative करूंगा तो a की पावर क्या आएगी मेरे पास, a की पावर आएगी भाई n, ठीक है। उसके बाद देखो कोस सब में चल रहा है तो कोस आ गया। जब मैंने y की पावर वन रखी तो पाई के आगे क्या रखा, फर्स्ट डेरिवेटिव किया तो पाई बाई टू के आगे क्या था वन, जब मैंने सेकंड डेरिवेटिव किया पाई बाई टू के आगे क्या था टू, जब मैंने थर्ड डेरिवेटिव किया पाई बाई टू के आगे क्या था थ्री, जब मैंने फोर्थ टाइम डेरिवेटिव किया तो पाई बाई टू के आगे क्या था फोर्थ, जब मैं nth time derivative करूंगा तो पाई के आगे क्या आएगा भाई n pi by two, n pi by two. उसके बाद देखो ए एक्स प्लस बी सब के अंदर क्या चल रहा है कॉमन, तो मैंने क्या कर दिया ए एक्स प्लस बी, ठीक है। ये मेरे पास क्या आ गया भाई, ये मेरे पास nth derivative आ गया। किस केस में, जब मेरे पास y किसके इक्वल है, y is equal to cos a x plus b. तो भाई ये sin a x plus b और cos a x plus b के लिए nth derivative था। इसके अलावा जो अपने पास दो डेरिवेटिव और बचते हैं nth derivative, वो अपन नेक्स्ट पार्ट में करेंगे। Thanks for watching creative study Ak. Channel के ऊपर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन प्रेस कर लो और भाई वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दो। Again thanks for watching creative study.